लड़के ने अपनी गर्लफ्रेंड से कहा, मुझे छोड़कर गई तो तेरा वीडियो लीक कर दूंगा। लड़की बोली, कर दे, दुनिया को भी तेरे छोटे से औजार का साइज देख लेने दे। स्कूल में जब पूरी क्लास पिटती थी और हम बच जाते थे तो कसम से पूरे दिन शहंशाह वाली फीलिंग आती थी। किस किस ने इस फीलिंग का आनंद लिया है? कमेंट करो और साथ ही साथ फॉलो भी कर लो यार। पहले मैं भी कहा करता था, जो होगा देखा जाएगा, और अब भैंस की आंख मेरे साथ ऐसा ऐसा हो रहा है कि भाई साहब देखा नहीं जा रहा है मुझसे। पत्नी बोली, जानू आपने ऐसी गाली सुनी है जिसे देखा भी हो? पति हंसकर बोला, हाँ देखी है। पत्नी बोली, कौन सी? पति बोला हंसते हुए, तेरी बहन की छूत। आजकल के बच्चे तो ईयरफोन लगाकर चलते हैं और एक हम थे जो स्कूल से पत्थर को लात मार मार के घर ले आते थे। एक यूट्यूबर को फांसी दी जा रही थी। जज, कोई आखिरी इच्छा? यूट्यूबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं।
साले तू।
पप्पू नेपाली से, तुम अमेरिकन हो? नेपाली, नहीं मैं नेपाल का हूं। पप्पू, नहीं तुम अमेरिकन हो। नेपाली, नहीं भाई मैं नेपाल का हूं। पप्पू, नहीं तुम अमेरिकन हो। नेपाली गुस्से में, हाँ मैं अमेरिकन हूं। पप्पू, पर लगते तो नेपाली जैसे हो। एक आदमी तीन महीने से हॉस्पिटल में था। जब उसे डिस्चार्ज किया जाने लगा तो उसने महसूस किया कि उसे नर्स से प्यार हो गया है। उसने सोचा कि दिल की बात कह देनी चाहिए। उसने जैसे ही नर्स को देखा तो बोला, I love you nurse, तुमने मेरा दिल चुरा लिया है। नर्स ने कहा, चल हट झूठे, हमने तो सिर्फ तेरी किडनी चुराई है। आजकल दस साल के बच्चों के पास भी आईफोन और स्मार्टफोन है, और जब मैं दस साल का था तो मेरे पास एक फोन था जिसका कोई भी बटन दबाने पर एक ही आवाज आती थी। आदमी जॉब से देर रात तक घर लौटा और सोने के लिए लेटा ही था कि तभी ऊपर के मकान से आ आ आ की आवाजें आने लगी। आदमी ऊपर वाले मकान मालिक को फोन करके बोला, भाई जरा आप कम आवाज में घपा घप कर सकते, मुझे नींद नहीं आ रही। दूसरा आदमी, अरे भाई लेकिन मैं तो ऑफिस में हूं, घर पर तो तेरी भाभी अकेली है।
सरकारी स्कूल के बच्चे किसी को घसीट के स्कूल ले जा रहे थे। तभी एक बुजुर्ग ने बोला, बच्चों इसे छोड़ दो, पढ़ना होगा तो ये खुद स्कूल जाएगा। बच्चे बोले, ये स्टूडेंट नहीं टीचर है, स्कूल ही नहीं आते।